आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है अधोलिखितानां पदानां धातु लकार पुरुष वचनानि लिखत। अभी हमने शब्दों की चर्चा की थी और अब हम देख रहे हैं धातुओं की। तो जो धातु रूप होते हैं, धातु जिन्हें हम हिंदी में क्या कहते हैं, क्रिया कहते हैं। किसी भी वाक्य में कर्ता और क्रिया का होना आवश्यक होता है। तो जो क्रिया के रूप होते हैं, अर्थात जो क्रिया होते हैं, इन्हें ही संस्कृत में धातु कहा जाता है। तो जो धातु होते हैं उनके जो रूप बनते हैं वे धातु रूप कहलाते हैं। तो ये धातु रूप जो है विभिन्न लकार के आधार पर बनेगा, विभिन्न पुरुष के आधार पर बनेगा और विभिन्न वचन के आधार पर धातु रूप जो है निर्धारित होते हैं। तो आइए कुछ धातुओं के रूप को देखते हैं, उनके मूल धातु क्या है इसको पहचानते हैं, कौन से लकार में प्रयुक्त होता है, कौन से पुरुष में प्रयुक्त होता है और कौन से वचन में वह प्रयुक्त हुआ है, ये इन चीजों को हम देखते हैं। तो सबसे पहला धातु का रूप हम देखते हैं गच्छति। गच्छति यह धातु का रूप है। मूल धातु क्या है? मूल धातु है गम। गम का रूप बनता है गच्छ और इसका अर्थ होता है जाना। अब गच्छति जो रूप बना है यह कौन से लकार का है? तो इसके लिए आपको यह जानना होगा, जब धातु रूपों की चर्चा करते हैं तो अभी हम जिस संस्कृत की बात करते हैं उसमें पांच लकारों की मुख्य रूप से चर्चा की जाती है। लट लकार, लट लकार, लृट लकार, लंग लकार, लोट लकार और विधि लिंग लकार। ये पांच लिंग हैं जिस पर आज हम चर्चा करेंगे। तो प्यारे बच्चों, यहां पर यह जो रूप प्रयुक्त हुआ है आप जानते हैं, जैसे लट लकार की बात करते हैं तो उनमें प्रत्यय लगते हैं, धातुओं के साथ में प्रत्यय का योग होता है। तीत, अंति, सीथ, था, आमी, आवा, आमा, ये आप जानते हैं। तो इन प्रत्ययों का योग धातु के साथ किया जाता है। तो गम धातु है, गम में आप ती नहीं जोड़ेंगे। गम का क्या रूप बनता है? गम का रूप बनता है गच्छ। तो गच्छ के साथ में ती का योग हुआ है, तो इस तरह से इसका रूप बना है गच्छति। तो गच्छति यह जो रूप है वह लट लकार का रूप है। लट लकार प्रथम पुरुष और एक वचन का रूप है। लट लकार प्रथम पुरुष में गम धातु का रूप क्या होता है आप जानते हैं, क्या होता है? हाँ बिल्कुल सही, गच्छति, गच्छतः, गच्छन्ति। इसी तरह मध्यम पुरुष में गच्छसि, गच्छथः, गच्छत। उत्तम पुरुष में गच्छामि, गच्छावः, गच्छामः।
तो इस तरह से इसको, इन रूपों को यदि हम जानते हैं, समझेंगे, तब इन धातु रूप जो पूछे जा रहे हैं, इनके मूल धातु क्या है, पुरुष क्या है, वचन क्या है और कौन से लकार का है, इसको हम बताने में समर्थ हो पाएँगे। तो आइए कुछ और धातुओं को देख, धातु रूपों को देखते हैं। इच्छा में मूल धातु है इच्छ। इच्छ मतलब होता है इच्छा करना या चाहना। इच्छा में यह कहां प्रयुक्त होगा? यह भी लट लकार में प्रयुक्त होता है। अभी हमने प्रत्यय देखा, तीत हंति सीथ था आमि आवह आमह आमि, ये जो प्रयोग प्रत्यय है इसका योग यहाँ पर हमको दिखाई देता है। तो इच्छ धातु है और इसमें आमि अर्थात उत्तम पुरुष एक वचन का प्रत्यय यहाँ प्रयुक्त हुआ है। तो इसलिए इच्छामि जो शब्द है इसका मूल धातु है इच्छ और इसका लकार है लट लकार, पुरुष है उत्तम पुरुष और वचन है एक वचन। तो और इसका अर्थ होगा क्या होगा? इच्छामि मतलब इच्छा करता हूं। इससे पहले जो शब्द आया था गच्छति, इसका अर्थ क्या होगा? जाता है। देखिए प्रथम पुरुष कहते हैं तो जितने भी अहम आवाम वयम, ये जो तीन शब्द हैं, इन तीन शब्दों को उत्तम पुरुष की संज्ञा से अभिहित किया जाता है। इसी तरह से त्वम युवाम यूयम, इन तीन शब्दों को मध्यम पुरुष की संज्ञा से अभिहित किया जाता है। और इन तीन और तीन छह शब्दों के अतिरिक्त जितने भी शब्द हैं वे सभी प्रथम पुरुष के शब्द कहे गए हैं। तो गच्छति का प्रयोग जो होता है वह प्रथम पुरुष के कर्ता के साथ प्रयुक्त होगा। लेकिन हाँ, उत्तम पुरुष के जो प्रत्यय हैं इनका प्रयोग जो है अहम आवाम वयम इन कर्ता पदों के साथ में सदैव प्रयुक्त होगा। तो इच्छामि यह जो पद आया है इसका तात्पर्य होता है इच्छा करता हूं। अहम इच्छामि, अहम पेयम इच्छामि, अहम पुस्तकम इच्छामि, इस तरह से विभिन्न वाक्यों की रचना आप कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, मिलिष्यति, यह जो धातु रूप है इसका मूल धातु है मिल। मिल का मतलब होता है मिलना। देखिए धातु के केवल रूप को याद नहीं करना है आपको, उसका अर्थ क्या होता है और जो रूप बनता है उस रूप का अर्थ क्या होता है, उसका प्रयोग कहाँ और कैसे किया जाता है, इसके विषय में भी आपको जानना चाहिए। तो मिलिष्यति यह जो रूप है यह इसका मूल धातु है मिल और लकार है लिट लकार अर्थात भविष्यत काल, और पुरुष है प्रथम पुरुष वचन एक वचन। आप जानते हैं लिट लकार में इसका प्रयोग होता है इष्यति इष्यत इष्यन्ति इष्यसि इष्यथ इष्यत इष्यामि इष्यावह इष्यामः। तो यहाँ पर मिल के साथ में इसका प्रयोग हुआ है इष्यति मिलिष्यति, इस तरह से इसका यह रूप बना है। तो मिल मूल धातु है, लिट लकार प्रथम पुरुष और एक वचन का यह रूप है। आगे बढ़ते हैं, आगच्छतु।
देखिए, कुछ धातुएँ ऐसी होती हैं जो उपसर्ग के साथ भी प्रयुक्त होती हैं। बिना उपसर्ग के प्रयोग करें तो अलग अर्थ देता है और उपसर्ग के साथ दें तो अर्थ में नवीनता का संचार हो जाता है। गम धातु है, लेकिन यह आ धन गम, आ उपसर्ग युक्त गम धातु का प्रयोग यहाँ पर हुआ है। तो मूल धातु पूछा जा रहा है तो आप लिखेंगे आ धन गम इति आ गम धातु हो गया और आ इसमें उपसर्ग है। और आगच्छतु कह रहे हैं तो तू ताम अंतु अह अतम अत आनी आव आम, इसका प्रयोग कहाँ होता है? हाँ बिल्कुल सही, लोट लकार में प्रयुक्त होता है। तो यहाँ पर प्रयोग हुआ है आगच्छतु, तो लकार कौन सा होगा? बिल्कुल सही, यहाँ पर लकार है लोट लकार। और वचन कौन सा है? वचन है एक वचन। पुरुष कौन सा है? प्रथम पुरुष। तो आगच्छतु आ धनगम, ये धातु का मूल रूप हुआ, ये शब्द का मूल रूप हुआ। और लोट लकार का प्रयोग हुआ, प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है आगच्छतु। आगच्छतु, आगच्छताम, आगच्छन्तु, इस तरह से इसके प्रथम पुरुष में रूप बनेंगे। रोचते, रोचते इसका मतलब होता है अच्छा लगता है, यह हिंदी में तात्पर्य हुआ। इसका मूल धातु क्या है? मूल धातु है रुच। रुच मतलब रुचना या अच्छा लगना। अच्छा, यह अभी हम जिन धातुओं की चर्चा कर रहे थे, धातु रूपों की चर्चा कर रहे थे, चाहे वो गच्छति, इच्छामि, मिलिष्यति, आगच्छतु, ये सभी परस्मै पद की धातुएं हैं। लेकिन अभी हम जिसकी चर्चा कर रहे हैं रुच धातु की, ये आत्मने पद की धातुएं हैं। आप जानते हैं संस्कृत में धातुएं जो दो प्रकार की होती हैं, एक होती है परस्मै पद की, दूसरा आत्मने पद की। कुछ धातुएं ऐसी भी होती हैं जिनका रूप जो है परस्मै पद में भी बनता है और आत्मने पद में भी बनता है। उन धातुओं को उभय पदी धातुएं भी कहा जाता है। यहां पर रोचते यह जो धातु रूप आया है यह आत्मने पद की धातु है और इसमें जो प्रत्यय लगा है ते एते अंते वाला प्रत्यय लगा है। लट लकार में जो प्रत्यय लगता है आप जानते हैं, ते एते अंते से एथे द्वे ए आवहे आमहे। तो इस तरह से यहां पर जो रूप आया है रोचते, तो रुच धातु है और लट लकार का रूप है, प्रथम पुरुष एक वचन का यह रूप है। इस रुच धातु का आप जानते हैं रूप क्या होता है, रोचते रोचेते रोचनते। तो यहां रूप आया है प्रथम पुरुष एक वचन से रोचते, इसका अर्थ क्या होगा? अच्छा लगता है। अगला शब्द है धातु रूप है, अगला धातु रूप है आरोपय। आ उपसर्ग है, रूह धातु है और यह लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन का रूप है। इसका तात्पर्य होता है रोपे, अर्थात रोपो, आरोपे मतलब रोपो।
तो प्यारे बच्चों, अभी हमने इन अभ्यासों को देखा, आइए अब कुछ और अन्य अभ्यासों को देखते हैं। हमारा अगला अभ्यास है सुमेलनम कुरुत। सुमेलनम कुरुत अर्थात सुमेल करना है। सुमेल मतलब उचित संबंध बनाइए। इस तरह का प्रश्न आप लोगों ने पहले पढ़ा होगा, तो वैसा ही उचित संबंध ही बनाना है हमें। अर्थात एक खंड में जो शब्द दिए हुए हैं और दूसरे खंड में जो शब्द दिए हुए हैं उनके साथ में उनकी जोड़ी बनाना है। अर्थात उनके भाव के आधार पर, उनके अर्थ के आधार पर, लिंग, वचन, पुरुष के आधार पर, कर्ता, क्रिया, कर्म के आधार पर उसका मेल करना है। तो इस तरह से सुमेलनम कुरुत, यह जो प्रश्न आया है, या उचित संबंधम कुरुत, ऐसा भी प्रश्न दिया जाता है, तो उसका तात्पर्य एक ही होता है। तो उचित संबंध आपको बनाना है, अर्थात प्रथम खंड में जो शब्द दिए गए हैं और द्वितीय खंड में जो शब्द दिए गए हैं, इनको क्या करना है, आपको सुमेल करना है। अर्थ की दृष्टि से, भाव की दृष्टि से, लिंग की दृष्टि से, वचन की दृष्टि से, पुरुष की दृष्टि से। तो आइए देखते हैं, शब्द दिए हुए हैं। एक खंड में शब्द दिया हुआ है, बस्तरे सर्वे मिलित्वा त्वम कुत्र ज्वरेण एतान वृक्षान। ये एक खंड में शब्द दिए हुए हैं और इसके सामने वाला जो खंड है उसमें जो शब्द दिए गए हैं वे शब्द हैं क्रीडिष्यावह गच्छसि तीर्थगढ़ प्रपातम आरोपितवन्तः पीड़ितोस्मि, ये शब्द हैं। अभी आप देख पा रहे हैं, दोनों खंड को एक साथ देखते हैं तो बस्तरे क्रीडिष्यावह सर्वे मिलित्वा गच्छसि त्वं कुत्र तीर्थगढ़ प्रपातम ज्वरेण आरोपितवन्तः एतान वृक्षान पीड़ितोस्मि, ये इस तरह के शब्द दिए हुए हैं। क्या देखिए, सुमेल करना है, इसका मतलब यह है कभी-कभी भ्रमित करने के लिए सही शब्दों की जोड़ी भी बनाकर दे दिया जाता है और कह दिया जाता है सुमेल कीजिए। तो यहाँ पर आपकी बौद्धिकता की परीक्षा ली जाती है, आप कितना समझ बना पाते हैं, आपकी समझ क्या है उसकी परीक्षा। ऐसा नहीं है कि एक खंड के सामने दूसरा खंड, दूसरे खंड में जो शब्द दिए हुए हैं वे सर्वथा अनुचित है, ये नहीं होता है, ऐसा नहीं होता है। कभी-कभी उचित संबंध ही दे दिया जाता है और उचित संबंध बनाओ कहा जाता है। तो यहाँ पर आपकी बौद्धिकता, आपकी समझ की परख होती है। तो क्या वैसा यहाँ पर है? तो देखते हैं, बस्तरे क्रीडिष्यावह, ऐसा, या पूरे सभी शब्दों को आप देखें तो क्या वैसा है? नहीं, वैसा यदि नहीं है तब की स्थिति में अब यहाँ पांच शब्द दिए हुए हैं पहले खंड में और दूसरे शब्दों में, दूसरे खंड में भी पांच शब्द दिए गए हैं। कभी-कभी अधिक शब्द भी दूसरे खंड में दिए जाते हैं, ये भ्रमित करने के लिए कि यहाँ पांच जो शब्द हैं उनके योग में क्या-क्या होगा, ये पांच ही होंगे कि छह से या सातवें से आठवें से कोई शब्द आ सकता है, इनका चयन करना होगा आपको।
तो यहाँ पर चूंकि पांच शब्दों के साथ पांच शब्द ही दिए हुए हैं तो हमको इनके साथ में क्या करना है, जोड़ी बनाना है, मेल करना है। तो अब देखिए, जहां पर आपको सरलता हो उसके अनुसार आप कर सकते हैं। अब देखते हैं, बस्तरे क्रीडिष्यावः सर्वे मिलित्वा गच्छसि। गच्छसि कहा जा रहा है, इसमें सी का प्रयोग किया गया है। ती त अंति सी थ थ आमी आवा आमा, ये प्रत्यय आप पढ़े हैं किसमें, धातु रूप में। तो सी का प्रयोग कहां पर किया जाता है? सी का प्रयोग जो है मध्यम पुरुष एक वचन में किया जाता है। मध्यम पुरुष एक वचन की कर्ता क्या है? मध्यम पुरुष के जो कर्ता पद हैं वे हैं त्वम युवाम यूयम। क्या त्वम युवाम यूयम में से किसी पद का प्रयोग पहले खंड में किया गया है? ये यदि आप देखें, आपको लगता है कि हाँ इसका प्रयोग है, तो उसके साथ में इसकी जोड़ी बनाकर देखिए। तो यहां हम प्रथम खंड में देखते हैं तो तीसरा जो पद है वो लिखा है त्वम कुत्र। क्या इसके साथ इसकी जोड़ी बन सकती है? बनाकर देखें, त्वम कुत्र गच्छसि, तुम कहाँ जाते हो, बन गया। हाँ, मतलब ये कि प्रथम खंड का तृतीय पद जो है त्वम कुत्र के साथ में द्वितीय खंड का गच्छसि, यह पद जो है इसके साथ में इसकी जोड़ी बन रही है। अधिकांश बच्चे क्या करते हैं कि प्रथम खंड में जो शब्द लिए दिए हुए हैं और दूसरे खंड में जो शब्द दिए हुए हैं वहीं केवल क्रमांक डाल देते हैं। आपको क्रमांक नहीं डालना है, आपको करना क्या है, खंड अ और खंड ब दिया हुआ है तो खंड आप स बनाइए एक, अर्थात सही उत्तर का खंड बनाइए और वहां सही उत्तर क्या है उसको लिखते जाइए। तो हमने अभी तीसरा जो पद है त्वम कुत्र, इसका बना लिया, तो वहां आप लिख दीजिए गच्छसि, तो ये एक हो गया। अब आगे देखते हैं, ज्वरेन, ज्वर, ज्वर से। अब हम जो पाठ पढ़े हैं उसमें भी देखिए, ज्वर क्या है, एक रोग है। क्या ज्वर से कोई ग्रसित था? हाँ, कोई ग्रसित था। तो इससे संबंधित कोई शब्द है क्या? तो अब हम देखते हैं पीड़ितोस्मि, ज्वरेन पीड़ितोस्मि, ज्वर से पीड़ित हूं। क्या यह वाक्य सही है? हाँ सही है। तो इसकी जोड़ी आप वहां बनाकर सही उत्तर में आप लिख दीजिए ज्वरेन के सामने क्या, पीड़ितोस्मि। फिर हम देखते हैं सर्वे मिलित्वा, सभी मिलकर, ये सर्वे सभी मिलकर बहुवचन की बात की जा रही है। तो यहां आप देखिए इधर कोई बहुवचन का पद है क्या? हाँ, पहले ही पद दिख रहा है क्रीडिष्यावः, तो सभी मिलकर खेलेंगे।
यहाँ आप प्रथम खंड के शब्दों को देखिए और दूसरे खंड के शब्दों को देखते जाइए। एतान वृक्षान, इन वृक्षों को वृक्षों को क्या किया जाता है? रोपित किया जाता है। इससे संबंधित कोई शब्द है क्या? हाँ, आरोपित वंतः, यह एक शब्द दिखाई दे रहा है। तो एतान वृक्षान के साथ में क्या जोड़ी बन जाएगा? एतान वृक्षान आरोपित वंतः। तो वहां आप एतान वृक्षान के सामने जो सही उत्तर वाला खंड है इसमें आप लिख दीजिए आरोपित वंतः। ज्वरेन के साथ में हमने जोड़ दिया पीड़ितोस्मी, त्वम कुत्र के साथ हमने जोड़ दिया गच्छसि। फिर सर्वे मिलित्वा, सभी मिलकर क्या करेंगे? क्रीडिष्यावः, खेलेंगे। ये कर दीजिए आप। बस्तरे, बस्तर किस लिए प्रसिद्ध है? तो तीरथगढ़ यहां पर किसी के साथ जोड़ी अभी तक जोड़ी नहीं बना है, तो तीरथगढ़ की जोड़ी बस्तर के साथ बनेगा क्या? हाँ, बन सकता है। क्यों? क्योंकि तीरथगढ़ जो है बस्तर में है और बड़ा प्रसिद्ध स्थल है। यहाँ आप देखते हैं एक क्या है, यहाँ एक झरना है, बहुत प्रसिद्ध है। तो ती, बस्तरे तीरथगढ़ प्रपातम, झरना प्रपात कहा जाता है। तो बस्तरे तीरथगढ़ प्रपातम, इस तरह से आप इसकी जोड़ी बना दीजिए। तो सर्वे मिलित्वा क्रीडिष्यामः, बस्तरे, बस्तरे के साथ में क्या हो गया? बस्तरे तीरथ, तीरथगढ़ प्रपातम, सर्वे मिलित्वा क्रीडिष्यामः। त्वं कुत्र गच्छसि, ज्वरेण पीडितोस्मि, एतान वृक्षान् आरोपितवन्तः। तो इस तरह से हम इसका क्या कर लिए, जोड़ी बना ली, अर्थात इन पदों को खंड अ के पदों को खंड स के पदों के साथ में हमने क्या कर दिया, सही उत्तर बना करके सुमेल स्थापित कर दिया। तो इसी तरह से और भी दूसरे शब्द, शब्द आएंगे, उनके साथ यदि आपको जोड़ी बनाना होगा, मेल करना होगा, तो इसी तरह से आप लिंग, वचन, पुरुष, कर्ता, कर्म, क्रिया आदि के आधार पर, भाव के आधार पर उनको जोड़ी बना सकते हैं। तो आइए अगला अभ्यास देखते हैं। पाठ का आधार, आधार पर ही है। रिक्त स्थानानि पूरयत, इसका मतलब क्या हुआ? पहले निर्देश को आपको समझना है। रिक्त स्थानानि पूरयत, पूरयत मतलब पूरा करो। रिक्त स्थानानि, रिक्त मतलब खाली स्थान, खाली स्थान, उसमें क्या लगा है? स्थानानि कहा गया है, अर्थात बहुवचन कहा गया है, अर्थात खाली स्थानों की पूर्ति कीजिए, खाली स्थानों को पूर्ण करो, ये निर्देश दिया जा रहा है। तो अब देखते हैं, यहाँ नीचे कुछ शब्द दिए हुए हैं, वाक्य दिए हुए हैं, और उन वाक्यों में हम देखते हैं तो खाली स्थान भी दिया है। पहला वाक्य है अहम, फिर खाली स्थान है कक्षायाम पठामि, मैं खाली स्थान कक्षा में पढ़ता हूं, इसका तात्पर्य हुआ। आप कौन सी कक्षा में पढ़ते हैं? दसवीं कक्षा में पढ़ते हैं, बिल्कुल सही है। अब दसवीं कक्षा में को संस्कृत में क्या कहेंगे?
दस को संस्कृत में क्या कहते हैं? दस कहते हैं। एकम द्वे त्रीणि चतुर पंच षट सप्त अष्ट नव दस। तो दस का मतलब तो दस हो गया। अब दस को अब हमको क्या करना है? दसवीं बनाना है। तो दसवीं कैसे बनाएँगे? तो दसम शब्द होता है और इसका स्त्रीलिंग में रूप बनेगा। कक्षा की बात हो रही है, दसवीं कक्षा की बात है, तो दसम से दसवीं बन गया। अब जो दसवीं शब्द बना है इसमें सप्तमी विभक्ति लगा दीजिए, दसवीं कक्षा में, तब क्या होगा? दसम्याम, जैसे नदी का रूप बनता है नद्याम, तो दसवीं का रूप क्या बनेगा? दसम्याम। तो अहम दसम्याम कक्षायाम पठामि, हो गया, है ना सरल? ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। क्रीडनम खाली स्थान अपि रोचते। क्रीडनम मतलब खेलना, अपि मतलब भी, रोचते मतलब अच्छा लगता है, खेलना भी अच्छा लगता है। अब रुच धातु का प्रयोग हुआ है, इसलिए जो उत्तर आएगा वो चतुर्थी भक्ति से युक्त होना चाहिए। किसको खेलना अच्छा लगता है? आपको अच्छा लगता है ना? हाँ, मुझको भी अच्छा लगता है, सबको अच्छा लगता है। तो इस तरह से इसके उत्तर बहुत से हो सकते हैं, लेकिन आपको उत्तर कैसे देने हैं? आपको उत्तर देना है पाठ के आधार पर। तो वार्तालाप पाठ में हमने प्रसंग देखा था, तब वहां पर आया था क्रीडनम मह्यम अपि रोचते, खेलना मुझ, मुझे अच्छा लगता है। तो इसी तरह से यदि पाठ से भिन्न की बात करें तब वहां पर आप रामाय लिख सकते हो, कृष्णाय लिख सकते हो, गीता यही लिख सकते हो। तो इस तरह से अलग अलग लिंगों के ये जो संज्ञा पद हैं या सर्वनाम पद हैं, इनके चतुर्थी भक्ति का प्रयोग करते हुए इसका, इस खाली स्थान को की पूर्ति की जा सकती है। लेकिन हमको पाठ के आधार पर उत्तर देना है, इसलिए यहाँ पर क्या प्रयुक्त होगा? यहाँ पर प्रयुक्त होगा मह्यम। अस्मद का रूप अहम आवाम वयम माम मा आवाम नौ अस्मान न मया आवाभ्याम अस्माभि मह्यम में आवाभ्याम नौ अस्मभ्यम नः। तो मह्यम का प्रयोग करेंगे, मह्यम या मे। देखिए ध्यान दीजिएगा, जब मैं कहते हैं तो संस्कृत में जो मैं का प्रयोग किया जाता है उसमें अनुस्वार नहीं लगता है। मैं कहते हैं ये हिंदी का है जिसमें अनुस्वार का युक्त होता है। संस्कृत में हम मैं नहीं कहते हैं, मैं कहते हैं। तो मैं का मतलब क्या होता है? ये चतुर्थी विभक्ति में प्रयुक्त होता है, द्वितीय में प्रयुक्त होता है।
यहाँ पर मह्यम में, चतुर्थी विभक्ति में मह्यम और में दोनों का प्रयोग होता है, तो इसलिए आप मह्यम का भी प्रयोग कर सकते हैं और में का भी प्रयोग कर सकते हैं। अगला देखते हैं, त्वम अपि एकम खाली स्थान आरोपय। हिंदी अर्थ क्या होगा? त्वम मतलब तुम, अपि मतलब भी, एकम मतलब एक, आरोपय मतलब रोपो, अर्थात रोपण करो। किसका रोपण करें? तो पाठ में आया है पादपों को, पौधों को रोपने की बात की जा रही थी, तो उससे संबंधित आपको उत्तर यहां लिखना है। तो त्वम अपि एकम पादपम आरोपय, पौधे को रोपण करो। अगला है, अहम तु त्वम खाली स्थान दास्यामि। अहम मतलब मैं, अहम आवाम वयम, उत्तम पुरुष का वाचक है, तो अहम मतलब एक वचन, मैं, तू ये निश्चयार्थक अव्यय पद है, और त्वम तुमको, दास्यामि दूंगा, मैं तुमको दूंगा, ये कहा जा रहा है। ये पाठ में कहां पर प्रयोग आया था? जब वैद्य रोगी संभाषण हो रहा था, वहां पर वैद्य ने रोगी को कहा था, मैं तुमको क्या औषधि दूंगा, कहा था ना। कौन सी औषधि? ज्वर औषधि, अर्थात बुखार से पीड़ित था, उसके लिए औषधि देने की बात की गई थी। तो इसलिए अहम तु त्वाम दास्यामि, अहम तु त्वाम ज्वर औषधिम दास्यामि, मैं तुमको ज्वर औषधि दूंगा। त्वाम मतलब तुमको, अहम तु त्वाम ज्वर औषधिम दास्यामि। अगला है खाली स्थान। देखिए, खाली स्थान का प्रयोग मध्य में किया जाए आवश्यक नहीं होता है, कभी किसी वाक्य के अंत में भी किया जा सकता है और किसी वाक्य के प्रारंभ में भी किया जा सकता है या मध्य में कहीं पर भी किया जा सकता है। वाक्य केवल दो शब्दों का या एक शब्द का या तीन शब्द का आवश्यक नहीं, उसमें एक से अधिक शब्दों का प्रयोग हो सकता है और कहीं पर भी रिक्त स्थान का प्रयोग किया जा सकता है। तो यहाँ इस वाक्य में हम देखते हैं पहला ही पद जो है वो रिक्त स्थान दिया गया है। तो रिक्त स्थान या खाली स्थान तु भाषायाः आधारः भवति। पाठ में हमने देखा था संस्कृत व्याकरण विषय संभाषणम, इस अंश में आया था कि वहां पर भाषा का आधार क्या है इसके बारे में बताया गया था। यहां हम देखते हैं तू का मतलब ये निश्चयवाचक अव्यय पद है, भाषा यह मतलब भाषा का आधार मतलब आधार, भवति मतलब है या होता है, दोनों।
तो भाषा का आधार क्या होता है? हमने वहाँ पर प्रसंग में देखा तो वहाँ पर बताया गया था कि व्याकरण जो है भाषा का आधार है। तो उत्तर भी हम लिख देंगे, लेकिन हाँ हिंदी में नहीं लिखना है, किसमें लिखना है? प्रश्न किसमें पूछा गया है? संस्कृत में लिखा पूछा गया है, इसलिए हम उत्तर किसमें देंगे? हमको भी उसी भाषा में उत्तर देना होगा। तो व्याकरणम तो भाषायाः आधारः भवति, व्याकरण तो भाषा का आधार होता है। इस तरह से ये हम रिक्त स्थानों की पूर्ति करने में समर्थ हो सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं, अगला अभ्यास है संस्कृत भाषया अनुवादम कुरुत। कुछ वाक्य दिए जाते हैं, जैसे मैं पूरे पाठ को भी समझा है और इसके माध्यम से हम किस तरह से वार्तालाप किया जाता है इसके विषय में जाना है। तो निश्चित रूप से जब हम वार्तालाप की बात करते हैं अर्थात संस्कृत में बातचीत की बात करते हैं तो कुछ सब वाक्य दिए गए हैं हिंदी में, परीक्षा विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और उन वाक्यों को संस्कृत में क्या कहा जाता है इसके विषय में पूछा जाता है। इसको कहते हैं हिंदी से संस्कृत में अनुवाद। परीक्षा में दो तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, एक संस्कृत से हिंदी में अनुवाद और दूसरा हिंदी से संस्कृत में अनुवाद। अब यहाँ पर जो दिया गया है वो क्या है? वाक्य हिंदी में दिया गया है और इसका संस्कृत में अनुवाद करना है, अर्थात इन वाक्यों को हम संस्कृत में क्या कहेंगे ये हमको बताना है। तो आइए उन वाक्यों को देखते हैं। तो इसके लिए हमें शब्द रूप का भली भांति ज्ञान होना चाहिए, साथ ही साथ धातु रूप का भी भली भांति ज्ञान होना चाहिए और कौन से रूप का कहाँ प्रयोग किया जाता है इसका भली भांति ज्ञान हमें होना चाहिए, तब हम एक समर्थ अनुवाद करने में सफल हो पाएंगे। पहला वाक्य है, आपका नाम क्या है? जैसे हम वार्तालाप की बात करते हैं, परिचय की बात करते हैं, तो उसमें पहला वाक्य इस तरह का प्रायः पूछा जाता है या कहा जाता है, आपका नाम क्या है? क्या होगा उत्तर? हाँ, बिल्कुल सही, भवतः नाम किम अस्ति। भवतः मतलब आपका, नाम मतलब नाम, किम मतलब क्या, अस्ति मतलब है। भवतः नाम किम अस्ति, चाहे तो दोनों के एक साथ जोड़ भी सकते हैं, भवतः नाम किम अस्ति, किम और अस्ति को दोनों के एक साथ जोड़ देंगे तो किम अस्ति हो जाएगा। अलग अलग करना चाहेंगे तो किम धन अस्ति ऐसा, तो भवतः नाम किम अस्ति या भवतः नाम किम अस्ति ऐसा। तो इस तरह से इसका अनुवाद हो जाएगा, भवतः नाम, आपका नाम क्या है, इसको संस्कृत में हम कहेंगे भवतः नाम किम अस्ति। दूसरा वाक्य है, मैं संस्कृत पढ़ता हूं। संस्कृत के भिन्न भिन्न विषयों को भी आप पढ़ते हैं, लेकिन यहां पर पूछा गया क्या कि आप, यह वाक्य है, आप क्या पढ़ते हैं ये नहीं कहा गया है। कभी कभी कहा जाता है आपका क्या नाम है, तो कुछ बच्चे क्या करते हैं वहां पर अपना नाम लिख देते हैं, मम नाम रामः अस्ति व मम नाम गीता अस्ति, ऐसा नहीं, वो हाँ आपको नहीं करना। क्या करना है? प्रश्न नहीं पूछा गया है। प्रश्न क्या पूछा गया है? प्रश्न आपको उस वाक्य का अनुवाद करने के लिए कहा गया है, तो इसलिए वहां आपको अपना नाम नहीं लिखना है।
उस वाक्य का संस्कृत में अनुवाद करना है। तो पहला वाक्य जो आया, आपका नाम क्या है, तो यहाँ पर आपको अपना नाम नहीं लिखना है, जो वाक्य दिया गया है इसका क्या करना है, संस्कृत में अनुवाद करना है। अर्थात इस वाक्य को संस्कृत में क्या कहेंगे ये आपको बताना है। तो पहला वाक्य अपने बना लिया, आपका नाम क्या है, तो क्या लिखेंगे, भवतः नाम किम अस्ति। हाँ, लेकिन यदि किसी महिला से प्रश्न पूछा जाए, स्त्रीलिंग वाचक यदि वह यह वाक्य है, तब क्या होगा, तब वहां पर भवतः के स्थान पर भवत्याह हो जाएगा। भवत्याह नाम किम अस्ति, इस तरह से प्रश्न पूछेंगे। तो भवतः का भी प्रयोग कर सकते हैं और भवत्याह का भी प्रयोग आप कर सकते हैं। भवतः का प्रयोग पुल्लिंग वाचक है और भवत्याह का प्रयोग जो है वो स्त्रीवाचक है, स्त्रीलिंग वाचक है। अगला वाक्य हम देखते हैं, मैं संस्कृत पढ़ता हूं। तो मैं के लिए क्या कहते हैं, मैं के लिए प्रयोग किया जाता है अस्मद का। लेकिन अस्मद जो है मूल शब्द है, इसका रूप हमको बनाना पड़ेगा। मैं यह रूप धारण करने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा, विभक्तियों में जाना पड़ेगा। तो विभक्तियों में जाते हैं तो अहम आवाम वयम, इस तरह से जो रूप बनते हैं वहां आएंगे। तो प्रथम विभक्ति में अस्मद का रूप बनता है अहम। तो मैं के लिए क्या कहेंगे, अहम। संस्कृत पढ़ता हूं, संस्कृतम पढ़ता हूं, पढ़ता हूं, इसके लिए मूल धातु लेंगे। पढ़ना के लिए धातु कौन सा है, पठ धातु है। अब पठ धातु तो हम ले लिए, कौन से लकार में जाएंगे, तब आप यहाँ पर जो क्रियाएं जो लगी हैं उनको आप देखेंगे। जब है या है का प्रयोग हो या हो का प्रयोग हो या हूं का प्रयोग हो, तो ऐसी स्थिति में लट लकार होता है, तो लट लकार में आएंगे। और लट लकार में आप देखेंगे तो वहां पर तीन पुरुष हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। तो हूं जो है कहाँ प्रयोग होता है, ये उत्तम पुरुष एक वचन में प्रयोग होता है। उत्तम पुरुष एक वचन में ही हूं का प्रयोग होता है, दूसरे स्थान पर प्रयोग नहीं होता है। तो मैं संस्कृत पढ़ता हूं या मैं पढ़ता हूं, तो अहम पठ धातु उत्तम पुरुष एक वचन लट लकार का रूप। तो पठ धातु पठामि, पठति पठत पठंती पठसि पठतः पठत पठामि पठावः पठामः। तो उत्तम पुरुष एक वचन लट लकार में रूप बनता है पठामि। तो अहम पठामि, किम पठामि, तो संस्कृतम, अहम संस्कृतम पठामि, मैं संस्कृत पढ़ता हूं। इस तरह से आप इसका अनुवाद कर पाएंगे। वसीम परसों आएगा, यह अगला वाक्य है। अब वसीम तो वसीमः, परसों, परसों के लिए क्या होगा, अभी हमने अव्यय पदों में उसको पढ़ा था।
जैसे आज के लिए अद्य कहते हैं और आने वाला जो कल है उसके लिए स्वः का प्रयोग करते हैं और आएगा कह रहे हैं, ये बीता हुआ है कि आने वाला, ये कैसे पता चलता है? हिंदी में आप जानते हैं वर्तमान कालवाचक जो शब्द हैं, है, हैं, हो या हूँ का प्रयोग किया जाता है, ये वर्तमान कालवाचक होता है। था, थे, थी का प्रयोग भूतकाल में किया जाता है और गागेगी का प्रयोग भविष्य काल में किया जाता है। तो वर्तमान काल में वर्तमान काल को लट लकार कहा जाता है और भूतकाल को लंग लकार कहा जाता है और गागेगी वाला जो भविष्य काल है इसको लिट लकार कहा जाता है। तो लिट लकार का प्रयोग हमको यहाँ करना पड़ेगा, लिट लकार का प्रयोग हमें यहाँ करना होगा। तो वसीमः, तो यहाँ हम देखते हैं आज के लिए कहते हैं अद्य, आने वाला कल है उसके लिए हम प्रयोग करते हैं स्वः, और आने वाला परसों उसको क्या कहेंगे, उसके लिए हम कहते हैं परस्वः। तो वसीमः परस्वः आएगा तो आगमिष्यति, वसीमः परस्वः आगमिष्यति ये कहेंगे। और इस तरह से इसका तात्पर्य क्या हो जाएगा, वसीम परसों आएगा। वसीम अकेला है और प्रथम पुरुष का है, इसलिए गम धातु, गम मतलब जाना होता है और इसी में आ उपसर्ग का योग कर दे तो उसका अर्थ हो जाएगा आना। गम मने जाना, आधन गम बराबर आगम हो गया, इसका मतलब क्या हुआ, आना। गम मने जाना, आगम मने आना। तो रूप वही बनता है, जैसे गच्छति गच्छता गच्छन्ति कहते हैं, आगच्छति आगच्छता आगच्छन्ति, इस तरह से रूप बनेगा। तो वसीम प्रथम पुरुष का है और भविष्य काल को बताता है, गागेगी आएगा कह रहे हैं, इसलिए हमको लिट लकार का रूप चलाना है। तो इष्यति इष्यता इष्यन्ति वाला रूप। तो वसीमः परस्वः आगमिष्यति, आगम धन इष्यति इति आगमिष्यति, तो वसीम परसों आएगा। इस तरह से इसका ये संस्कृत में अनुवाद हो गया। अगला वाक्य देखते हैं, आप मेरे साथ ही चलिए। आपके लिए कहते हैं भवान, मेरे साथ ही, सहयोगे तृतीया, सह के योग में तृतीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। चाहे किसी भी संज्ञा पद के साथ में सह का योग हो, उसके साथ में हमेशा तृतीय विभक्ति का योग होता है। तो आप मेरे साथ ही, मया सह, अस्मद, अस्मद का तृतीय विभक्ति मया, तो मया, भवान मया सह ही, ही मतलब एव, एव मतलब ही होता है, तो ही के लिए एव का प्रयोग करेंगे। भवान मया सह एव चलिए, चलतु, भवान मया सह एव चलतु, अर्थात आप मेरे साथ ही चलिए। अगला वाक्य है, बैठो पेय पदार्थ पीकर जाओ। बैठो आदेश दिया जा रहा है, लोट लकार, उपविश्य, पेय पदार्थ, पेय पदार्थम पी कर अब इसके लिए क्या करेंगे? ये कर वाला प्रयोग कहाँ से होगा? तो इसके लिए हमको मूल धातु के साथ में कृदंत को योग करना पड़ेगा। वहाँ पर हम देखते हैं तो पा धातु, इसमें तो प्रत्यय का योग करेंगे तो इस तरह से इसका रूप बनेगा पीत्वा। तो उपविश्य पेय पदार्थम पीत्वा, जाओ गच्छ। मध्यम पुरुष एक वचन का रूप। गम धातु लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन का रूप। गच्छतु गच्छताम गच्छन्तु गच्छ गच्छतम गच्छत गच्छानि गच्छाव गच्छाम। इस तरह से रूप बनता है। तो मध्यम पुरुष एक वचन में क्या रूप होगा? जाओ, तुम जाओ, गच्छ। तो बैठो, पेय पदार्थ पीकर जाओ, उपविश्य पेय पदार्थम पीत्वा गच्छ। तो इस तरह से हमने इन वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद हम करते हैं।